Hello everyone, welcome back to my channel. मैं Dr. Ranjana Gupta आज B.Sc थर्ड ईयर की सीरीज़ में स्टार्ट करूंगी anatomy and physiology of the Petromyzon. मैं लगातार आपके लिए वीडियोस जो है अपलोड कर रही हूँ, तो मेरी कोशिश ये भी है कि मैं अच्छे से अच्छे कंटेंट आपको प्रोवाइड कराऊँ। तो आपको यदि मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हों तो प्लीज़ उनको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर, साथ में कमेंट करना ना भूलें। अब बात करते हैं हम इसके respiratorysystem की। रेस्पिरेटरी मीन श्वसन तंत्र, इसके अंदर श्वसन किस तरह से होता है। तो अभी मैंने आपको जो डायग्राम शो किया था डाइजेस्टिव सिस्टम जब मैं बता रही थी तो वहाँ पे मैंने आपको दिखाया था कि pharyngealgillslits होती हैं इसके अंदर। तो फेरिंग्स वाले रीजन में जो फूड है वो इसीलिए, अ, सेपरेट रहता है इसके इसोफेगस से, क्योंकि जो फेरिंजियल रीजन है वो कनेक्टेड है इसके, अ, गिल स्लिट से। तो वहाँ पर, और इसीलिए जो फेरिंजियल रीजन है वो कैसा है, ब्लाइंड टाइप का है। तो ब्लाइंड और वहाँ सेवन पेयर जो गिल स्लिट से वो प्रेजेंट होती हैं। Each gill slit separated to each other by interbranchial septa, जिन्हें हम अंतःक्लोमपट हिंदी में बोलते हैं, उनके द्वारा सेपरेट रहते हैं। और एक सीक्वेंस में, एक सीरीज में ये जो है गिल फिलामेंट्स की फॉर्म में या गिल लेमिली की फॉर्म में जो है ये अरेंज रहते हैं। तो जब ब्लड एंटर करता है तो इनके थ्रू, अ, पास ऑन होता है, तो takes oxygen and release CO two in incoming water from gills open by gill slits and communicate by internal gill slits into pharynx. तो हम यहाँ मैं आपको डायग्राम दिखा रही हूँ, ये डाय-, ये डायग्राम है। तो यहाँ पर नीचे बल्बस जो है आर्टेरियोसस है और ये पूरा जो है इसका efferent ब्रैंकियल आर्टरीज जो मेन, अ, है वेंट्रल एओर्टा से जो ओरिजिनेट हो रही हैं, that is efferent branchial arteries. ये efferent ब्रैंकियल आर्टरीज जो हैं वो बॉडी के डिफरेंट पार्ट से जो है ब्लड कलेक्ट करके लेके आती हैं वेंट्रल एओर्टा, अ, के थ्रू। और वो यहाँ पर जो आपको ये, अ, स्काई ब्लू कलर के structure, they are gill clefts, ये गिल क्लेफ्ट्स हैं। और बीच में ऑरेंज कलर के जो स्ट्रक्चर्स दिखा रहे हैं they are interbranchial septa, जो ईच गिल स्लिट को जो है वो सेपरेट कर रहे हैं। तो जो gill seven pair of gill clefts होती हैं, मैंने यहाँ एक ही साइड में बनाई हुई है, सेम यहाँ इस साइड भी जो है इनका अरेंजमेंट देखा जा सकता है। तो यहाँ से जो इम्प्योर ब्लड है वो इन पर जाता है और इस साइड में यहाँ पर जो है efferent ब्रैंकियल आर्टरीज होती हैं। तो जब, अ, जो इम्प्योर या हम कहें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड इन पर फ्लो करता है और यहाँ पर जो है, उम, efferent ब्रैंकियल आर्टरीज होती हैं वो यहाँ पर जब, अ, गिल क्लेफ्ट्स के ऊपर से जब ये ब्लड फ्लो करता है तो यहाँ से गैसियस, यहाँ पर जो है गैसियस एक्सचेंज होता है। तो सी ओ टू उसके अंदर रिलीज कर दी जाती है और ऑक्सीजन जो है वो वहाँ से एब्जॉर्ब कर ली जाती है। जैसे ही ऑक्सीजन एब्जॉर्ब होती है वो रिसीव कर ली जाती है efferent ब्रैंकियल आर्टरीज के द्वारा, और जो efferent ब्रैंकियल आर्टरीज हैं वहाँ से वो डॉर्सल एओर्टा के थ्रू उससे फ्यू कनेक्टेड रहते हैं और वहाँ से फिर वो उस जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है उसको लेके चले जाते हैं एट्रियम तक या जो हार्ट है उस तक। तो इस तरह से हम देख सकते हैं। लेकिन एक स्पेसिफिक चीज़ थी, जब मैंने आपको Petromyzon बताया था कि Petromyzon के अंदर जो आ, क्योंकि ये प्रिडेटरी है तो यहाँ पर जो वाटर की एंट्री और एग्जिट दोनों ही फेरिंग्स के द्वारा होते हैं, गिल स्लिट्स के द्वारा होते हैं, ठीक है। जबकि जो लार्वा है उसके अंदर वाटर एंटर थ्रू माउथ करता है, लेकिन जो एग्जिट होता है डीऑक्सीजनेटेड वाटर जो है वो एग्जिट करता है गिल स्लिट्स के द्वारा, जो एक्सटीरियर बाहर की तरफ खुलती हैं। तो in larval forms watercurrent enter through mouth, जबकि इसके अंदर जो वाटर एंटर कर रहा है वो आप देख सकते हैं गिल इनकमिंग वाटर है वो गिल पाउचेस के द्वारा ही एंटर कर रहा है। तो in adult water passes in and out by the gill pouches through the external gill slits और ऑन आइदर साइड, दोनों साइड में जो गिल दरारें प्रेजेंट होती हैं उनके द्वारा। This is necessary because when it attached with the body of the other fish, water can not enter through mouth, क्योंकि यदि वो माउथ को सेपरेट करेगी तो जो फूड है उसको इनटेक नहीं कर पाएगी। एडल्ट जो है उसका जो watercurrent है वो एंटर थ्रू गिल पाउचेस ही करता है। इसके अलावा जो वेलम प्रेजेंट होता है, मैंने आपको बताया था, वो prevent entry of water pharynx into buccal cavity. तो फेरिंग्स के अंदर जो वाटर आता है उस वो बकल कैविटी के अंदर नहीं जा पाए, इसको रेगुलेट करने का काम, ऐसी जब फूड जो इनटेक किया जाता है वो बकल कैविटी से फेरिंग्स के अंदर ना पहुंच जाए, उसको रेगुलेट करने का काम जो करते हैं वो वेलम करता है। तो इस तरह से ये इसका पूरा respiratorysystem था। अब हम बात करते हैं इसके सर्कुलेटरी सिस्टम की। तो सर्कुलेटरी सिस्टम में हम बात करें तो इसका जो परिसंचरण तंत्र है, जस्ट लाइक एम्फिऑक्सस, ब्रैंकियोस्टोमा आपने पढ़ा होगा, ब्रैंकियोस्टोमा की तरह होता है। हार्ट इसका वेंट्रल होता है, just behind the last pair of gill pouches within the pericardium. Pericardium जो इसके जैसे आपने गिल पाउचेस की लोकेशन देखी, उसके पीछे की तरफ जो है पेरिकार्डियम प्रेजेंट होती है, उसी के अंदर जो है हार्ट हमें पड़ा हुआ दिखाई देता है। और जो पेरिकार्डियम सपोर्ट रहती है वो कार्टिलेजिनस प्लेट से सपोर्टेड रहती है। तो किस तरह से जो वर्क करता है या जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो किस तरह से होता है, तो from various parts of the body blood comes into sinus venosus. Sinus venosus इसके अंदर जो ब्लड स्पेसेस हैं उसके अंदर आता है, वहाँ से जो है ऑरिकल में आता है। ऑरिकल हमेशा थिन वॉल्ड होते हैं, आप चाहे कहीं भी ऑब्जर्व करिए, जहाँ ऑरिकल जिसे हम हिंदी में आलिंद कहते हैं वो थिन वॉल्ड होते हैं, वहाँ से फिर वेंट्रिकल में जाता है, वेंट्रिकल हमेशा थिक वॉल्ड होते हैं। वहाँ से पंप कर दिया जाता है वेंट्रल एओर्टा को। वेंट्रल एओर्टा जो कि यहाँ पर क्योंकि जो ये ब्लड है वो इम्प्योर है, that is deoxygenated blood. तो seven pair of efferent branchial के थ्रू आर्टरी, ब्रैंकियल आर्टरीज के थ्रू उसको ले जाया जाता है अप टू गिल्स तक, जहाँ पर गैसियस एक्सचेंज होता है और गैसियस एक्सचेंज के बाद जो seven pair efferent branchial arteries हैं वो उसको रिसीव करती हैं। तो जब सेवन, जब efferent ब्रैंकियल आर्टरीज के अंदर जो ब्लड आता है वो होता है ऑक्सीजनेटेड। तो उस, अब ये जो seven pair of efferent branchial arteries हैं वो कनेक्ट रहती हैं मीडियन डोर्सल एओर्टा से। जैसे efferent, sorry, afferent branchial arteries connect थी वेंट्रल एओर्टा से, इसी तरह जो efferent ब्रैंकियल आर्टरी है वो मीडियन डोर्सल एओर्टा से कनेक्ट रहती हैं और फिर वहाँ से वो डिफरेंट बॉडी पार्ट्स को वो जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है उसको सप्लाई कर देती हैं। इस तरह से इसके अंदर जो हमें ब्लड का सर्कुलेशन दिखाई देता है। नेक्स्ट इसका आता है नर्वस सिस्टम, तंत्रिका तंत्र। ये भी जो है प्रिमिटिव टाइप का होता है, तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन, जिसे हिंदी में अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्चिम मस्तिष्क बोलते हैं। फोर ब्रेन की बात करें तो उसके अंदर दो ऑल्फैक्टरी लोब्स होते हैं, एक सेरिब्रल हेमिस्फीयर होता है जो कि बहुत छोटा होता है और जो कि कनेक्टेड रहता है सिफिलॉन से, जो कि जिसके अंदर पीनियल ऑर्गन प्रेजेंट रहता है और इन्फंडिबुलम प्रेजेंट रहता है। मिड ब्रेन की बात करें तो केवल वन पेयर ऑप्टिक लोब्स हैं और हाइंड ब्रेन की बात करें तो रुडिमेंट्री सेरिबेलम और वेल डेवलप्ड मेड्यूला एब्लोंगेटा होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इसका सेरिब्रल हेमिस्फीयर है, यहाँ पर ये इसका जो थर्ड वेंट्रिकल फॉर्म होता है, इसके अंदर फोर वेंट्रिकल्स होते हैं टोटल, तो ये थर्ड वेंट्रिकल है और नीचे के अंदर ये यहाँ पर जो है वो इसका थैल, ये साइड में जो है वो थैलेमस है और यहाँ पर इटार प्रेजेंट है। ये दोनों जो है ऑप्टिक लोब्स हैं, ये सेरिबेलम है जो काफ़ी रिड्यूस्ड होता है और नीचे जो पूरा ये पार्ट है that is medulla oblongata. इसकी जो स्पाइनल और यहाँ ten pair of cranial nerves होती हैं। स्पाइनल कॉर्ड देखें वो बिल्कुल रिबन लाइक होती है इसकी, मतलब बिल्कुल चपटी होती है रिबन की तरह। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जो है, जिसे हम हिंदी में अनुकंपी तंत्रिका तंत्र कहते हैं, वो पुअरली डेवलप होता है, बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं होता है। अब सेंस ऑर्गन्स की, सेंस ऑर्गन में हम देखें तो मिड डोर्सल नॉस्ट्रल प्रेजेंट है जो कि ओपन होते हैं ऑल्फैक्टरी सेक के अंदर। इसके अलावा टू सेपरेट ऑल्फैक्टरी नर्व्स होती हैं and olfactory lobe give rise tubular pouch of unknown function. दो ट्यूबुलर पाउच उससे जो है ओरिजिनेट होते हैं जिनके फंक्शन अभी तक नोन नहीं है। तो मिड डोर्सल नॉस्ट्रल प्रेजेंट है जिसमें आपको आपने मैंने आपको जब मॉर्फोलॉजी बताई थी उसके बारे में बताया। तो आ, ये जो है स्मेलिंग करने का काम करता है, इसे हम इसलिए घ्राण कोश भी कहते हैं इसको। इसके अलावा लेटरल आइज हैं, दोनों साइड एक एक, अ, आई प्रेजेंट होती है, प्रिमिटिव टाइप होती हैं, जिसकी जो कि कोई भी सस्पेंसरी लिगामेंट्स नहीं होते और कोई भी इसके अंदर सीलियरी एपरेटस नहीं होता। इसके अलावा हम बात करें मीडियन पीनियल आई इसके अंदर प्रेजेंट होती है with lens and pigmented retina to differentiate into light and dark. Light and dark को डिफ्रेंशिएट करने के लिए यहाँ पर पीनियल ऑर्गन जो मैंने बताया था आपको वो प्रेजेंट होता है, या पीनियल आई जिसे हम कहते हैं वो प्रेजेंट होता है, और जिसमें लेंस और रेटिना हमें क्लियर कट दिखाई देते हैं। इसके बाद इंटरनल ईयर में हम देखें तो इंटरनल ईयर जो है वो भी टू होते हैं और with two vertical semi circular canal. Generally three semi vertebrates में हम आगे जब ईयर का स्ट्रक्चर पढ़ेंगे तो देखेंगे वहाँ थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल्स होती हैं, लेकिन यहाँ पर only two semi circular canals होती हैं, ऊर्ध्व अर्धवृत्ताकार, और इसके अलावा एम्पुला प्रेजेंट होता है। इसके अलावा हम बात करें यूट्रिकुलस और जो सेक्युलस जो बहुत कॉमन स्ट्रक्चर्स हैं ईयर के, वो यहाँ पर क्लियर नहीं होते, डिस्टिंक्ट नहीं है, प्रेजेंट तो हैं बट डिस्टिंक्ट नहीं होते। इसके अलावा इसके जो, अ, टंग है उस पर टेस्ट बड्स प्रेजेंट होती हैं, जिन्हें हम स्वाद कलिकाएँ, जो कि, अ, क्वालिटी ऑफ फूड या टेस्ट ऑफ फूड को डिटेक्ट करने में हेल्प करती हैं। लेटरल लाइन सिस्टम प्रेजेंट होता है पूरी बॉडी के ऊपर, सेंस ऑर्गन की तरह काम करता है। Beneath head to detect water movement, water के मूवमेंट को जो है डिटेक्ट करता है। और जब, अ, जो सॉल्ट वाटर के अंदर जो लैम्प्रेस मिलती हैं उनके अंदर एक और स्पेसिफिक करेक्टर देखा गया है, they can produce electric field. यदि कोई भी प्रे उनके कांटेक्ट में आता है तो उसको डिटेक्ट करने के लिए, उसको, अ, कैप्चर करने के लिए, पकड़ने के लिए वो इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करती हैं, जिससे जो वो प्रे है वो इजीली उनके, उनके रेंज में आ जाता है और वो इस आसानी से उसको पकड़ पाती हैं। And last is reproductivesystem. Dioecious होते हैं। At sexually mature stage a single large gonad filled most of the abdominal cavity. जब सेक्सुअली मैच्योर हो जाते हैं तो इसकी एब्डोमिनल कैविटी का मोस्ट जो पार्ट है, ज़्यादातर पार्ट कवर कर लेता है इसका single gonad, that is ovary और टेस्टिस। जेनाइटल डक्ट एब्सेंट होती है। Mature sperms and eggs release in the coelom. इसकी बॉडी कैविटी के अंदर जो है जब स्पर्म्स और, अ, एग्स जो मैच्योर हो जाते हैं वो रिलीज किए जाते हैं। सीलोम के थ्रू जेनाइटल पोर्स के द्वारा यूरिनोजेनाइटल साइनस के अंदर रिलीज कर दिए जाते हैं और फिर उनको यूरिनोजेनाइटल ओपनिंग के द्वारा ही वाटर के अंदर रिलीज कर दिया जाता है। ये चीज़ मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि जब, अ, सेक्सुअली मैच्योर फीमेल जो होती है वो मूव कर जाती है स्प्रिंग और अर्ली समर के अंदर, अ, फ्रेश वाटर के अंदर, और वहाँ पर वो ब्रीडिंग करती है और ब्रीडिंग करने के बाद जो फीमेल है वो सर्वाइव नहीं करती, उसकी डेथ हो जाती है। ये क्योंकि जो अपने एग्स नेस्ट में प्रोड्यूस करती हैं तो नेस्ट बनाने की जो नेस्ट बिल्डिंग करने का काम, वो काम करता है मेल। तो males move pebbles from a sandy bottom and form a nest in the form of pit. एक गड्ढे के रूप में, एक छोटे से पिट की फॉर्म में वो जो पेबल्स, छोटे-छोटे पत्थरों को कलेक्ट करके वहाँ पर एक नेस्ट का डेवलपमेंट करता है। तो इस तरह से हमने anatomy and physiology of Petromyzon को समझा। I think आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई भी पॉइंट है, कोई भी अंदर आपको कंटेंट ऐसा लग रहा है, कोई भी डायग्राम जो ऐसा लग रहा हो आपको नहीं समझ में आया है, तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के इस कमेंट सेक्शन में जाके अपना कमेंट ड्रॉप करिए, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। Thank you so much.